नमस्कार साथियों, मैं आपका दोस्त, लेखक, मॉटिवेशनल स्पीकर डॉक्टर उज्वल पाटनी साथियों, आज जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ उससे सिर्फ ये जन्म नहीं, अगले बहुत से जन्म सुधर जाएंगे आज मैं आपको दो अद्भूत असाधरन कहानिया सुनाने जा रहा हूँ साथियों, एक फलो की दुकान पर एक व्यक्ति खड़ा था वो केले के दाम पूछ रहा था, दुकान दार ने उससे कहा पचास रुपे दरजन उसने सेव के दाम पुछे, दुकान दार ने उससे कहा दो सो रुपे दरजन इतने में ही एक व्रिद्ध महिला आई उसने पुछा केले क्या भाव दिये दुकानदार ने कहा 10 रुपे दरजन उसने पुछा सेव क्या भाव दिये दुकानदार ने कहा 50 रुपे दरजन उस महिला ने अपने जेव से कुछ सिक्के निकाले और बड़ी छोटी सी मात्रा में फल लेकर वहाँ से चले गई बाजू में जो व्यक्ति खड़ाता हो है रान हो गए उसने का अभी अभी आपने मुझे केले 50 रुपे दरजन और सेब 200 रुपे दरजन बताएं और आपने इस महिला को इतना कम क्यों बताया उस दुकानदार ने जवाब दिया साब इसका दुनिया में कोई नहीं है ये मेरी दुकान पर आती है मैं कई बार इसकी मदद करना चाहता हूँ इसको दान देना चाहता हूँ इसको फ्री में फल देना चाहता हूँ ये कभी नहीं लेती इसमें इतना ज़्यादा स्वावी मान है और मैंने देखा है ये जब भी मेरी दुकान आती है उस दिन मेरी बिकरी कई गुना बढ़ जाती है मुझे ऐसा लगता है ये मेरी दुकान आती रहे ये मुझसे लेती रहे इसकी मैं जैसे ही मदद करने की सोचता हूँ मुझे लगता है उपर वाला उस दिन मेरी मदद करने लग जाता है इसलिए मैं हमेशा इसको वो भाव बताता हूँ जिस भाव पर ये फल लेके चली जाए और उपर वाला मुझे महरवान हो जाए साथियों कहवत है जब आप दूसरों को देने के लिए अपनी जेव खोलते हैं उपर वाला आपको देने के लिए अपना दिल खोलता है एक अच्छे आदमी के पास धना है सौ लोगों का भला होगा एक बुरे आदमी के पास धना हैगा दुनिया में किसी का भला नहीं होगा साथियो यूरोप का एक रेस्टरो ध्यान आता है मुझे बीच में जब अनेक बार कहानी आई जिसमें यूरोप के एक रेस्टरो की बात आई मैंने व्यक्तिकत रूप से उस रेस्टरो को विजिट किया मैं वहां का आखो देखा हाल बता रहा हूँ जब भी उस रेस्टरो में कोई व्यक्ति जाकर एक कॉफी और करता है अपने लिए तो एक कप कॉफी मेरे लिए और एक कप कॉफी एनॉनिमस के लिए और Anonymous के लिए का आर्थ है वो दो कॉफी के पैसे पटाता है एक कॉफी वो खुद पीता है दूसरी कॉफी का स्टिकर दिवाल पे चिपक जाता है कुछ देर बाद कोई गरीब कोई अंडर प्रिवलेज अफोर्ड ना कर सकने वाला व्यक्ति आता है और उस दिवाल से वो Anonymous वाला स्टिकर उठाता है काउंटर पर लेके जाता है कॉफी पीता है चला जाता है जाने लोग ऐसा किस किस चीज के लिए करते हैं वो पिज्जा के लिए करते हैं वो बेकरी आइटम्स के लिए करते हैं वो अपने लिए लेते हैं और साथ में एक किसी अंजान व्यक्ति को को दान दे देते हैं मैं धन्य हूँ ऐसे देशों की मानसिक्ता पर जहां इस तरीके की सोच है आज मैं आप से कहना चाहता हूं यदि उपर वाले ने आपको सामर्थ द्वान बनाया है जितनी सामर्थ ओ दिल से करेंगे ना एक रुपए भी लाख रुपए के बराबर काम आएगा और साथियों एक बात आपसे और कहना चाहता हूं जीवन में कभी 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 रिटायर होने की मत सोचना यदि आपको लगे मेरे पास बहुत हो गया है मेरे को और जुरुरतनी में शांती से बैठ जाओं तो उसके बावजूद वो एक-एक मिनट कमाते हैं बिल गेट्स हर छण उनकी कमाई करोडों से बढ़ती है उसके बावजूद उन्होंने कमाना नहीं छोड़ा ये दुनिया के सबसे विनम्र लोग है ये खुद पे सबसे कम खर्च करते हैं आज भी अपने पुराने घर में र ताना है किसीने हेपटेटriel कुछ कमाने की काभिलियत है मेरे दोस्त तो कभी रिटायर मत होना जीवन की अंतिम सास तक कमाना उन्हीं लोगों के लिफ कमाना जो आपके जितने भागेशाली नहीं है, आज आपको संकल्ब देता हूँ, कली कुछ दान कीजिए, किसी को कहीं कुछ सेवा दान कर दीजिए, किसी को कोई दवाई दान कर दीजिए, किसी को शिक्षा दान कर दीजिए, कब तक अपने हाथों को ऐसा रखोगे, कभी मंदिर में मांगते हो, कभी मस्जिद में मांगते हो कभी गुर्दवारे में मांगते हो अरे हाथ ऐसा करने की जगा हाथ ऐसा कर दो जिस दिन हाथ लेने वाले की जगा देने वाला हो गया ना उस दिन उपर वाला आपकी चिंता खुद करेगा और जब उपर वाला किसी की चिंता करता है तो उसको अपनी चिंता करने की जरुरत में बढ़ती और हो सके तो अपने प्राफिट का या और बड़ा करना हो तो अपने टर्नोवर का छोटा सा एक हिस्सा संसार के लिए रख देना आपके साथ जो आपकी टीम काम करती है ISR Internal Social Responsibility दुनिया में बड़ी बड़ी जगा बड़ी बड़ी चीजे बनाइए लेकिन आपकी अपने टीम के लोगों की फिक्र करिए यदि आपके स्टाफ में किसी का बच्चा ब्रिलियंट है शिक्षा नहीं ले पा रहा है उस बच्चे की शिक्षा की जिम बिमार पड़ता है तो वह बिमारी से उसकी पूरी एकोनामिक रवला जाती है उसका मेडिकल इंशोरेंस कराई है यदि न कराया हो यदि संभव ना हो तो कम से कम उसकी हारी बिमारी में कुछ दान कीजिए आप से अपील करता हूं बिना एक छण की देर कि आजी दान स्टा हूंगा इस वीडियो को आप सेकड़ो हजारों लोगों तक पहुंचाइए यदि इस वीडियो के माध्यम से लोगों ने दान करना शुरू किया किसी गरीब की जिंदगी समरी किसी बच्चे को शिक्षा मिली किसी बिमार को दवा मिली तो उसके हिस्से का कुछ पुर्ण आ आपके कोटे में आएगा और कोछ पुर्ण मेरे कोटे में आएगा आएए मिल जुलकर एक शांदार दुनिया बनाएं शुक्रिया धन्यवाद थैंक्यू